It covered the first half with forty and the second half with forty-eight. Value of B. अब देखो, अब मैं आपको इतना सारा क्वेश्चन कर चुके हैं आप, तो अब मैं आपको बताया हूँ कि अगर हाफ हाफ चलती है तो एवरेज स्पीड का डायरेक्ट फार्मूला लगा दो, two V one V two और V one plus V two, ठीक है। तो we one और we to, तो इसका मतलब ये हुआ पहले जो है वो डिस्टेंस कोई मैटर नहीं रखता है, टू हंड्रेड का मीटर है, हाफ हाफ चली है तो ये डायरेक्ट लगा सकते हो। तो टू टू और ये टू और ये कितना गया, ये दोनों की स्पीड से मल्टीप्लाई कर दो, तो एक की स्पीड फोर्टी है और ये v है और ये फोर्टी प्लस v है और ये फोर्टी एट दिया हुआ है, यहाँ से v calculate कर लेना, ठीक है, कर दूं कैलकुलेट, ठीक है। तो ये आ जाएगा eighty by V is equal to forty plus forty multiplied by forty eight और प्लस फोर्टी एट we, ठीक है। तो फोर्टी एट we, तो फाइनली जब इसको कैलकुलेट कर लेना तो ये आ जाएगा सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो ये v is equal to sixty, v is equal to sixty kilometre per hour, ठीक है। सॉल्व वगैरह कर लेना। तो this is thirty one year question of the NEET J E E from the, ये जो है हमने थर्टी वन ईयर क्वेश्चन कराया वन डायमेंशनल मोशन के, ठीक है। इसमें जो टोटल क्वेश्चन इंक्लूड थे वो एक्चुअली वो सैंतालीस क्वेश्चन थे, ठीक है। अब ये सैंतालीस क्वेश्चन अगर तुम कर लोगे यार, सैंतालीस क्वेश्चन कर लोगे तो तुम्हें बहुत ज़्यादा एक एक्सपोजर मिलेगा, एक एक्सपीरियंस मिलेगा, ठीक है। मैं बार बार यही बात करता हूँ कि किसी भी एग्जाम को समझने के लिए उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। This is your final step of preparation. तो आप अपना बहुत ख्याल रखिए, मोटिवेटेड रहिए, एनर्जेटिक रहिए। Take care, bye bye, see you later.